एक तरफ विपक्ष आरोप लगाता है कि इन दस सालों में नरेंद्र मोदी की सरकार रही हो या चाहे सात सालों में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार रही हो, विकास के कोई कार्य नहीं हुए, सिर्फ हवाबाजी हुई, जुमलेबाजी हुई। अच्छा, akhilesh yadav का भी हाल ही में बयान आया कि 140 करोड़ की जनता है, इस बार bjp को 140 सीटों के लिए तरसा देगी, जबकि आप लोग 400 का नारा दे रहे हैं।
तो जो हवाई पट्टी वो स्वयं के लिए बनाए थे कि उनकी निजी विमान उतरते थे उस पर, उस हवाई पट्टी को जनता के लिए हवाई अड्डा बना दिया।
हम्म, ठीक बात
विश्वविद्यालय जो बहुत दिनों से मांग थी नौजवानों की, उसको हमारी सरकार ने दे दिया।
जी।
इसलिए लगता है
सर, उधर से उधर से कहा जा रहा है यूपी हाफ, महाराष्ट्र हाफ और बाकी देश से bjp साफ।
एटा इटावा सैफई के लोगों को भरने का काम किया। आज़मगढ़ में भी अगर भर्ती होती थी तो उनके पास से लिस्ट आती थी।
इंडिया गठबंधन के लोग हर जनसभा में कह रहे हैं कि अगर bjp आ गई तो देश का लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा, देश का संविधान बदल जाएगा। इस वक्त आज़मगढ़ ज़िले में हैं और हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अखिलेश मिश्रा गुड्डू जी हैं। 2024 के lok sabha chunav में जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं दिनेश लाल यादव निरहुआ, इन्होंने उनके चुनाव के लिए पूरा जोर लगा दिया है और चुनाव अब एकदम अंतिम पड़ाव पे है। 25 तारीख को आज़मगढ़ में वोटिंग होनी है। इसके क्या परिणाम होंगे, दिनेश लाल यादव निरहुआ का जो आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं या फिर जो केंद्र सरकार या मोदी सरकार ने नारा दिया है 400 पार का, आ, उस पर भारतीय जनता पार्टी और आज़मगढ़ की इकाई कितनी खरी उतरती है, इसी पे हम आपसे बातचीत करने आए। बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
आ, पहला सवाल तो यही है आज़मगढ़ को लेकर, क्योंकि आप यहीं से आते हैं, आज़मगढ़ का क्या माहौल है?
आज़मगढ़ का माहौल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है और दोनों सीटें लालगंज और आज़मगढ़ दोनों भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जीतेंगे।
लेकिन एक माहौल ये बता बताया जा रहा है, बनाया जा रहा है कि जो मौजूदा samajwadi party के प्रत्याशी हैं जिनको उपचुनाव में हार का सामना करना पड़ा था, वो तकरीबन दो लाख वोटों से इस चुनाव को जीतने जा रहे हैं। इस तरह का हवा खड़ा किया जा रहा है।
वो लग रहा है जो भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है उसी को अपना बता रहे हैं।
अच्छा, आंकड़े इधर उधर हो रहे हैं।
आंकड़े इधर उधर हो रहे हैं। और धर्मेंद्र यादव जी जब चुनाव लड़े थे तो चुनाव लड़ हारने के बाद वो कभी फिर यहाँ देखने के लिए नहीं आए कि यहाँ के जनता का क्या है, सुख में है, दुख में है, क्या है।
हम्म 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 हम्म
हमारा जो कैंडिडेट है वो चाहे चुनाव 2019 में हारा तभी आज़मगढ़ में बना रहा और 2022 में जीतने के बाद लगातार 15 महीने से यहाँ के जनता के बीच में उनके सुख दुख में शरीक होना और आज़मगढ़ के लिए तमाम विकास परियोजनाओं को लाना, ये उसकी प्राथमिकता रही।
तो 2014 की अगर मैं बात करूं, जब से भारतीय जनता पार्टी की राजनीति में नरेंद्र मोदी का प्रधानमंत्री के तौर पर आगमन हुआ, प्रत्याशी पहले बने फिर प्रधानमंत्री बने, और उसके बाद 19 का दौर आता है, 17 में योगी सरकार आ जाती है, 22 में फिर से वापसी हो जाती है, फिर 19 में भी भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार बनती है और यहाँ के 2022 के उपचुनाव में निरहुआ भी जीतते हैं। तब से लेकर के आज़मगढ़ की राजनीति को अगर जांचा परखा जाए भारतीय जनता पार्टी के परिप्रेक्ष्य में, तो आप चीज़ों को कैसे देखते हैं?
देखिए, 2014 में जितना मत प्राप्त किया भारतीय जनता पार्टी, 2017 में क्रमशः उससे ज़्यादा, 2019 में उससे ज़्यादा, 2022 में उससे ज़्यादा, और 2022 के बाई इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी कैंडिडेट की जीत हो गई।
जी।
अब वो जीत की शुरुआत हो चुकी है, इसलिए हमें नहीं लगता कि कहीं से भी आ, कोई समस्या है और भारतीय जनता पार्टी के दोनों प्रत्याशी, दोनों लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
जी। एक तरफ विपक्ष हवा खड़ा करता है, आरोप लगाता है कि इन 10 सालों में नरेंद्र मोदी की सरकार रही हो या चाहे 7 सालों में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार रही हो, विकास के कोई कार्य नहीं हुए, सिर्फ हवाबाजी हुई, जुमलेबाजी हुई, जबकि आप लोगों की तरफ से कहा जाता है कि बहुत सारे काम हुए हैं और आगे चल कर के अगर ऐसे ही रहा तो एक दिन भारत विश्वगुरु बनेगा। तो आखिर जनता को कैसे आप लोग यकीन दिलाएंगे कि काम हुआ, या जनता क्या समझे ऐसे में?
देखिए, आजमगढ़ की ही बात कर लीजिए, हम अब आजमगढ़ लोकसभा की ही बात करेंगे तो जो हवाई पट्टी वो स्वयं के लिए बनाए थे कि उनकी निजी विमान उतरते थे उस पर, उस हवाई पट्टी को जनता के लिए हवाई अड्डा बना दिया।
हम्म। हम्म। ठीक बात।
विश्वविद्यालय जो बहुत दिनों से मांग थी नौजवानों की, उसको हमारी सरकार ने दे दिया।
जी। हम्म।
आजमगढ़ के चारों तरफ रिंग रोड बनाने के लिए तेरह सौ छप्पन करोड़ रुपए स्वीकृत हुए।
स्वीकृति हो गई।
हाँ, आजमगढ़ में जो महायोजना 2031 बहुत जमाने से रुकी थी, मतलब 31 आने वाला है, उसको भारतीय जनता पार्टी के इसी सरकार में हुई।
हम्म। हम्म।
आजमगढ़ में गरीबों के लिए अटल आवासीय योजना भारतीय जनता पार्टी ने बनाई।
हम्म।
ये तमाम सड़कों को आप देखिए, रासेपुर तितरा मार्ग था उसको बनाया, बिलरियागंज रौनापार मार्ग को बनाया।
हम्म। हम्म।
और हमें लगता है कि अनुरक्षण पे, मरम्मत पे जो बहुत ज़माने से पुरानी जो सरकारें थी, samajwadi party और बहुजन samajwadi party की, तब से जो सड़कें खराब थी, हमें नहीं लगता कि इस समय जो योगी आदित्यनाथ जी की सरकार ने आ, कई सौ करोड़ रुपए मतलब सड़क के नाम पर आजमगढ़ को दिया है, उतना बड़ा पैकेज हम लोग अभी सुने नहीं थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने तमाम तरह के काम किए हैं।
हम्म।
अभी कृषि अनुसंधान केंद्र बनने जा रहा है गंभीर वन में।
हम्म।
ये सब सारी चीज़ें जितने विकास कार्य हैं, रेलवे लाइन जो बनारस से आजमगढ़ के लिए जुड़नी है उसकी भी प्रक्रिया शुरू है, एक तरह से वो पाइपलाइन में आ चुका है।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ें हैं, तो हो सकता है कि उन्हें दिख नहीं रहा है और जनता को विश्वास है, तभी तो दिन पे दिन आज कुछ जितने वोट दिया आगे उसको और बढ़ा के और बढ़ा के, तो उसके विश्वास तो है, तभी तो भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ रही है।
हम्म। आपने तमाम विकास के काम गिनाए जो सीधे युवाओं से, जैसे शिक्षा की अगर बात करें तो राजकीय विश्वविद्यालय बना है, इसमें कोई संदेह नहीं है, लोगों के लिए अच्छा ही है। आ, लेकिन जो विपक्षी पार्टी है, आप विकास के काम बताते हैं तो वो कहते हैं कि नहीं, इनके 10 साल के शासन में, 7 साल के शासन मिला के 17 साल में विनाश लीला रची गई है, पेपर लीक होता है और तमाम आरोप लगते हैं बेरोजगारी के। तो आ, इसका इसका बचाव आप कैसे करेंगे, क्या जवाब होगा आपका?
देखिए, जो पेपर लीक का मामला है, पेपर लीक हुआ तो उसके लिए बहुत
हम्म। मैंने ये सवाल इसलिए लिया क्योंकि हर जनसभा में इस बात को उठाया जाता
नहीं, बहुत कड़े कानून बनाए हमारी सरकार ने।
है। हम्म।
और अगर ये पेपर लीक samajwadi party के समय में होता और उनके जो पेपर की परीक्षाएं हुई और जो भी भर्ती उन्होंने किया, उसकी क्या इतिश्री कैसे किया उन्होंने, एटा इटावा सैफई के लोगों को भरने का काम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
आजमगढ़ में भी अगर भर्ती होती थी तो उनके पास से लिस्ट आती थी, तो एक पेपर लीक हुआ और उस पर कितनी बड़ी कार्रवाई किया कि पूरे परीक्षा को रद्द कर दिया।
हम्म। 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 हम्म।
अगर दूसरे पार्टी, samajwadi party की सरकार अगर रहती तो वो उसी पे लीपा पोती करके और अपने लिस्ट के हिसाब से वो भर्ती कराती।
हम्म। हम्म।
20 से 25 लाख, 40 लाख आबकारी की जो भर्तियां हुई सिपाहियों की, 40-40 लाख रुपया दिया samajwadi party की सरकार में लोगों ने, खेत बेच कर दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
कम से कम आज का युवा नौकरी पा रहा है तो उसे ये तो नहीं है कि हमें एक रुपया भी किसी को देना पड़ रहा है, किसी को देता नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो हमें तो नहीं लगता कि इससे तगड़ा कानून और इस, इससे साफ सुथरी भर्ती और परीक्षा कराने पूज्य
हम्म। मतलब आपके कहने के हिसाब से पारदर्शिता है पूरी।
पूरी पारदर्शिता है। वो तो युवाओं से भी आप बात करेंगे तो आपके पास सामने आएगी।
हम्म। अच्छा, akhilesh yadav का भी हाल ही में बयान आया कि 140 करोड़ की जनता है, इस बार bjp को 140 सीटों के लिए तरसा देगी, जबकि आप लोग 400 का नारा दे रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी तो 400 सीट पाएगी, 400 के पार जाएगी।
हम्म।
akhilesh yadav जी, इससे अगर आपको मौका मिले सवाल जरूर करिएगा कि वो क्या 140 सीटों पर लड़ रहे हैं चुनाव?
हम्म। हम्म।
कितने सीटों पर लड़ रहे हैं?
वो तिरसठ के आसपास।
तिरसठ पे लड़ रहे हैं, 140 की बात कर रहे हैं।
जी जी। हम्म।
हमें नहीं लगता।
हम्म।
पिछली बार तो खानदान के पांच लोग जीत भी गए थे।
हम्म। वो इंडिया गठबंधन की तरफ से ये बात कर रहे थे कि 140 सीटों पे 140 करोड़ की जनता उनको bjp को।
देखिए, इंडिया गठबंधन से बड़ा गठबंधन उस समय था samajwadi party और बहुजन samajwadi party का।
हम्म।
उस गठबंधन के बाद 2019 में भी केवल पांच सीटें वो जीत पाए।
उन्नीस में। जी।
और जब बाई इलेक्शन हुआ तो रामपुर आजमगढ़ दोनों खसक गई, तीन सीट बची akhilesh yadav के पास।
हम्म। जी।
हमें नहीं लगता कि इस बार ये तीन का भी आंकड़ा वो पा सकें।
हम्म।
और इसीलिए हमें हमें नहीं लगता अब तक जो चुनाव हुए हैं, अब पांच चरण और छठा चरण होने जा रहा है, तो हमें नहीं लगता कि उन्हें कोई सीट, वो मैनपुरी भी हारेंगे, कन्नौज भी हारेंगे।
तीन सीट भी नहीं दे रहे हैं आप। हम्म। हम्म।
इसलिए लगता है।
सर उधर से उधर से कहा जा रहा है यूपी हाफ, महाराष्ट्र हाफ और बाकी देश से bjp साफ।
तो पूछिए उनसे कि महाराष्ट्र में आप लड़ कितना रहे हैं। केवल एक यूपी स्टेट है जहां आप लड़ रहे हैं, बात आप महाराष्ट्र की करेंगे।
हम्म। नहीं, ये ये rahul gandhi की तरफ से इस तरह की
नहीं, हमें तो लगता है कि वो कुछ दिमागी संतुलन उनका अभी ठीक काम नहीं कर रहा है।
किसका?
akhilesh yadav जी का, जब वो 140 करोड़ की जनता है, 140, वो 2014 में कहे कि चुनाव हार रहे हैं bjp के लोग, 2017 में कहे हार रहे हैं, 2019 में कहे हार रहे हैं, 2022 में कहे हार रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन सारे चुनाव तो भारतीय जनता पार्टी निरंतर सीटें बढ़ रही हैं, जीतते जा रहे हैं चुनाव।
हम्म। एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है, इंडिया गठबंधन के लोग हर जनसभा में कह रहे हैं कि अगर bjp आ गई तो देश का लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा, देश का संविधान बदल जाएगा। आप क्या कहते हैं इस बारे में?
देखिए, संविधान के बारे में भारतीय जनता पार्टी और जो नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं, हमें नहीं लगता कि संविधान के बारे में उनसे ज़्यादा कोई सोचने वाला है।
हम्म। हम्म।
यही देश है हमारा जहाँ कश्मीर को लेके दो तरह के संविधान थे।
हम्म।
तो ये बातें जो लोग इस बा इसके बारे में सोचते होंगे बदलने के, वही इस बातों को उठा के एक भ्रम की स्थिति पैदा कर रहे हैं।
हम्म। आप 370 की बात कर रहे हैं?
हम 370 की बात कर रहे हैं, कश्मीर,
वो तो एक विशेष प्रावधान था कश्मीर को भारत में विलय कराने का एक, और उसमें एक एक व्यवस्था थी कि आगे चल करके जैसी यथास्थिति रहेगी इसमें संशोधन हो सकता है।
फिर भी फिर भी फिर भी संविधान में न बदलने की कोई मंशा है, न संविधान के बारे में कहीं कोई वो है।
जी।
और नरेंद्र मोदी जी के बारे में ये लोग इस तरह का भ्रम फैला के कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ गई, चूँकि इनके पास कोई मुद्दा नहीं है, तो इतना बड़ा विकास की बहुत बड़ी लाइन है, तो ये जनता को भ्रम में डाल के एक तरह से सोच रहे हैं कि किसी तरह ध्रुवीकरण किया जाए, लेकिन जनता पूरी तरह से समझ रही है।
हम्म।
आप जब चौपालों में जा रहे होंगे दिनेश लाल यादव निरहुआ के, तो धर्मेंद्र यादव के 10 गुना संख्या उनकी चौपालों में है।
हम्म। हम्म।
और आदमी सुनने वाला है, समझने वाला है।
हम्म।
वो कहता है कि हम कमल की बटन को दबा के और दिनेश लाल यादव निरहुआ को ही आजमगढ़ से जिता के भेजेंगे।
हम्म।
तो ये इस तरह के भ्रम फैला के वो कोई मतदाताओं को ध्रुवीकरण करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी दाल गलने वाली नहीं है।
हम्म। हम्म। आपके शीर्ष स्तर के नेता, आपको भी मैं जोड़ रहा हूँ उसमें, दिनेश लाल जी को भी, आप लोग जब भी जनसभा में जाते हैं तो आ, आप लोग ये कहते हैं कि आज़मगढ़ का युवा पहले कट्टा लेके चलता था, अब कापी कलम किताब लेकर के चलता है। आम जनता से जब हम मिलते हैं ग्राउंड रिपोर्ट में लोगों से बातचीत करते हैं, तो जैसे योगी जी की सभा में उन्होंने कहा कि पहले ये आतंकगढ़ के नाम से इसका पहचान था, तो लोग ये कहते हैं कि आप लोग आज़मगढ़ को गलत तरीके से परिभाषित करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। आज़मगढ़ की पहचान तो आचार्य चंद्रबली पांडे के नाम से है, आज़मगढ़ की पहचान राहुल संकृत्यायन के नाम से है, आज़मगढ़ की पहचान अल्लामा शिबली नोमानी, अयोध्या प्रसाद हरिऔध या एक से बढ़कर एक जो हमारे साहित्यकार रहे हैं, रचनाकार रहे हैं, उनकी उनकी वजह से है, ना कि गलत संदर्भों में है। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अभी मैं कुछ दिन पहले एनडीटीवी के एक डिबेट में गया था, जीडी ग्लोबल स्कूल में।
जी जी।
samajwadi party की मंशा देखिए आप, मानसिकता कितनी दूषित है।
जी। जी।
उनके जो प्रवक्ता महोदय थे उन्होंने कहा है, और डिबेट आप खोलेंगे तो मिलेगा, ये कोई मैं अपने से नहीं कह रहा हूँ।
हम्म। जी। जी।
उन्होंने कहा आजमगढ़ की पहचान चंद्रजीत यादव जी से है, आजमगढ़ की पहचान राम नरेश यादव जी से है, आजमगढ़ की पहचान राम बचन यादव जी से है, आजमगढ़ की पहचान मुलायम सिंह यादव जी से है, आजमगढ़ की पहचान akhilesh yadav जी से है।
हम्म। साहब ये ऋषियों मनीषियों की धरती भी है।
नहीं तो मैंने इसी का जवाब दिया कि इनकी मानसिकता देखिए कि क्या है क्या, कि अगर चुनाव लड़ाना तो पांचों अपने परिवार से, या अब ये आजमगढ़ की पहचान भी गिना रहे हैं तो ये कहाँ तक घुमा रहे हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हम सम्मान करते हैं चंद्रजीत यादव जी का, हम सम्मान करते हैं राम नरेश जी का, हम सम्मान करते हैं माननीय मुलायम सिंह जी का, लेकिन ये क्यों भूल रहे हैं कि यह शिबली नोमानी कैफी आजमी की धरती है, पंडित अयोध्या प्रसाद ऋषियों मनीषियों की धरती है, लेकिन उनकी मानसिकता इसी टाइप की है और उनके प्रवक्ता एनडीटीवी के डिबेट में।
हम्म। जी। हमारे ऋषियों मनीषियों की धरती है। जी। हम्म। हम्म। तो आप लोग भी तो मंचों से उन्हीं की, अगर मैं आपकी बात को सही मान लेता हूं तो आप लोग भी तो उन्हीं की बातों को विस्तार दे रहे हैं, कट्टा बंदूक, ये तो आजमगढ़ की पहचान नहीं है।
नहीं नहीं, आजमगढ़ की पहचान नहीं है ये बातें इस सेंस में हम लोग कहते हैं कि जब मुलायम सिंह की, की सरकार रही samajwadi party की, तो बेरोजगारों को पाँच सौ रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का काम किया था और आजमगढ़ का नौजवान विश्वविद्यालय मांग रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
सोच इनकी कहाँ थी कि ये पाँच सौ उसको बेरोजगारी भत्ता दे रहे थे। और ये कभी भी नहीं चाहते कि आजमगढ़ का जो गरीब है, नौजवान है, वो पढ़े।
हम्म।
पढ़ेगा तो बुद्धिमान हो जाएगा।
हम्म।
और जब आज भी जो यादव, हम केवल यादव की ही बात कर लें, जिसको ये एक तरह से बरगला के रखे हैं कि वो जो है जब भी है तो साइकिल samajwadi party तक ही सीमित है, लेकिन जो पढ़ा लिखा उनके भी उससे निकल रहा है व्यक्ति, उसके दिमाग में आ रहा है कि हम कहीं ना कहीं छले जा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये ये एटा इटावा सैफई के लोग ये जब भी आजमगढ़ में आके भाई कभी आजमगढ़ का भी तो यादव चुनाव लड़ सकता है।
हम्म।
इतनी बड़ी इनकी पार्टी है, इतने बड़े इनके कार्यकर्ता हैं, तमाम लोग इनके पार्टी में अब बूढ़े हो चले हैं जो टिकट मांगते मांगते उनकी इच्छा थी कि हम एक बार लोकसभा लड़ लें, तो उनको लड़ाना चाहिए था। लेकिन ये कभी मुलायम सिंह यादव जी, कभी akhilesh yadav, फिर धर्मेंद्र यादव, और न आज नहीं कल फिर akhilesh yadav जी के परिवार से उनके बेटे आएंगे, बेटी आएंगे, या उन्हीं के परिवार का कोई व्यक्ति आएगा। तो आजमगढ़ का तो व्यक्ति जो ये मन में पाल रखे होंगे तो वो तो मसूबा इनका कभी पूरा नहीं होने वाला।
चलिए अखिलेश जी, आपकी गिनती जो है भाजपा के अच्छे नेताओं में, संवेदनशील नेताओं में होती है। आ, मुझे लगता है कि आप भारतीय जनता पार्टी में ऐसे कुछ एक ही नेता होंगे जिनको पक्ष विपक्ष सभी लोग पसंद करते हैं। आप यहाँ के आ, युवाओं के रोजगार के विषय में क्या कहेंगे? सरकार से कोई औद्योगिक इकाई वगैरह यहाँ पे लगाने की पहल करेंगे कि युवा ऐसे ही पलायन करता रहेगा?
नहीं, देखिए हम लोग भी करेंगे और लगातार इस बात को माननीय योगी जी तक हम लोग पहुंचाए हैं, जो हमारे मुख्यमंत्री हैं।
हम्म।
और ये जो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बनाया, इसके किनारे औद्योगिक कॉरिडोर बनाने की बात चल रही है, उसके लिए ज़मीन भी एक्वायर होने की प्रक्रिया चल रही है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और हमें लगता है कि आने वाले समय में आजमगढ़ एक औद्योगिक इकाई का हब बनेगा और निश्चित रूप से युवाओं को रोजगार देने का काम आजमगढ़ में ही हमारी सरकार करेगी।
पलायन रुकेगा। जो दिल्ली मुंबई हमारे युवा जाते हैं, रुकेगा वो।
हाँ, बिल्कुल रुकेगा, बिल्कुल रुकेगा। हाँ।
चलिए मेरा आखिरी सवाल आपसे, कितनी उम्मीदें हैं कि सरकार इस बार वापसी करेगी? लोग कह रहे हैं लड़ाई बड़ी टफ है इस बार की और कुछ भी हो सकता है। लोग तो यहाँ तक कह रहे हैं कि अगर rahul gandhi की बात मैं ना करूं तो जो बड़े-बड़े पत्रकार हैं नेशनल मीडिया के, तो उनका ये कहना है कि 180 से लेकर 220 तक bjp सिमट सकती है। और आजमगढ़ की मैं अगर बात करूं तो लोग ये कह रहे हैं कि दो में से एक सीट bjp गंवा सकती है। आपका क्या आकलन है?
देखिए, आजमगढ़ में भी दोनों सीटें जीतेगी और उत्तर प्रदेश में भी मैक्सिमम सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। और आपके बहुत बड़े-बड़े पत्रकार, मैं भी मैंने भी सुना है कि वो अब ये बता चुके हैं पांच चरणों के मतदान के बाद कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार की वापसी हो रही है, नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार सांसद जरूर बनेंगे।
जी। हम्म। हम्म।
यहाँ तक जो बराबर खिलाफ बोलते थे, प्रधानमंत्री बनेंगे, सरकार भी वापस होगी, नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे।
प्रधानमंत्री बनेंगे कि नहीं? हम्म।
ये पांचवें चक्र की जो अभी चरणों का जो चुनाव हो चुका है, तो जो पत्रकार कुछ ये बता रहे थे कि बहुत तगड़ी लड़ाई है और भारतीय जनता पार्टी को वापस आने में समस्या होगी, उन्होंने भी अब ये कह दिया कि नहीं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी बनने जा रही है और नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे।
पांच चरणों के जो चुनाव। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अखिलेश जी, हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
cib india news की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।